ओम असतुमा सत्कुर्ण खड़ाम आचायरे, अदेश करे तमसुमा जोतील कमया मृत्योर्मा अमृतम कमया अज जो बात मैं तुमसे करने जा रहा हूँ उस पर समस्त भारत वर्ष का भविश्य टिका हुआ है यसी क्या बात है अचायरे जिसके भनक आप किसी को नहीं लगने देना चाहते तुम्हें नंदिनी से विवाह करना होगा चंद्र यह असंभव है अचायरे उसके पिता ने मेरे पिता का वद किया उसके पिता ने वर्षों तक मेरी मा को बंदी बनाए रखा उसके करन मेरी पहन को आनाम जीवन जीना पड़ा और आप चाहते हैं कि मैं उसकी पुत्री से विवाह करूँ कहने के लिए शमा चाहूंगा अचायरे कि मैं आपके आग्यों के बालन नहीं कर सकता व्यक्तिगत भावनाओं से उपर उठकर ही राष्ट्र का हिद किया जा सकता है कि तु ऐसे कर कौन से हिद पूरा होगा अचायरे और क्यों करूं मैं से विवाह क्योंकि नंद भी जीवित है यह संभवे अचायरे मेने स्वैम्त में हाटों से इसके प्राण लिये थे अथेवाह जब हमने उसके अंतिम स्वाज चाते देखें हाँ मैं भी वही था परम तो हमसे एक भूल हो गई है चंद्र उसे मृत समझकर वहां से निकलने की पूल वह वही पड़ा रहता तो कुछ समय पश्चात अवश्य मर जाता पर अंतो हमारे निकलने के पश्चात अमात्य राक्षस ने उसे बचाया और मेरे गुप्तचरों ने ये सूचना दी है कि केवल नंद ही जीवित नहीं अपितु उसका पुत्र धन भी सुरक्षित है अमात्य राक्षस ने नंद के अनुमती से इस धन को धनानंद के नाम से मगत का राजा खोशित कर दिया है तकि मित्र राज्यों के सहयोग से हमारे विरुत सेना खड़ी की जा सके किन्तु हम तो मगत पर अपना दिकार जमा चके है और सब भली बाती जाते हैं कि कल मेरा राज्य विशेक होने वाला है राजनीती में आज और कल के बीच का एक शन भी युगोगांतर सिथ होता है यदि हम आज सोचेंगे तो कल उसके परणाम दिखाई देंगे इसलिए मेरा प्रस्ताव है कि तुम नंदिनी से विवा कर लो फिर भी आचारे चाहे कुछ भी हो मैं इस लड़की से विवा नहीं कर सकता तुम्हें ये विवा करना ही होगा चंदर नंद और उसकी सेना मगत पर आकरमन करना के लिए तुम्हारा वद्ध करने के लिए अधीर है यदि तुम नंदिनी से विवा करोगे तो उनके कदम रुख जाएंगे नंद अपने पुत्री को विध्वा नहीं दे सकता नंदिनी शस्त्र भी है और ढाल भी उसके उचित प्रयोग से हम एक सुद्रीड राष्ट्र एक सुद्रीड समाच का निर्मान कर सकते है ठीक है अचारे के दो यदि मैं मान भी लेता हूँ तब भी मैं किसी से बल पूरवक विवा नहीं कर सकता क्योंकि मैंने इस लड़की के भाईयों को उसके पिता को मारा है तो फिर वो क्यों मत से विवा करने के लिए प्रस्तुत होगी तुम एक विजेता हो चंद्र और वो एक पराजित राजा की पुत्री विवा करने ना करने का उसके पास ना कोई विकल्प है और ना ही अधिकार फिरने तुम्हें लेना है तुमने उसे जीता है, अब ये तुम पर निर्भर है यदि तुम उसे दासी या बंदी बना कर रखते हो तो नंद के प्रतिशोत की अगनी को और बढ़ाओगे और यदि तुम उसे विवाहिता पत्नी बनाओगे तो नंद के पैरों में बेडिया डालोगे तुमें ये विवाह करना ही होगा चंद ये मेरा आदेश है राजमादा पधार रही है एक समय था जब हम मित्र थे मैं चाहती हूँ कि इस वर्षो की मिजद्दा को आगे बढ़ाया जाए और उसका एक ही माग है कि मेरे पुत्र चंद्र का विवाह तुमारी पुत्री नंदिनी से हो किसी मूल्य पर ने तुम चाहती हो कि मैं अपनी पुत्री का विवा तुमारे पुत्र के साथ करूँ ताकि वो जीवन भर उसका अफमान करता रहे उसे पीडा देता रहे यही चाहती हो ना तो लेकिन मेरे जीवित रहते ऐसा कभी नहीं होगा मेरी पुत्री का विवा उसी से होगा जिससे वो प्रेम करती ना कि किसी के प्रतिशोत की पूर्दी के लिए तो किससे विवा करवाओगी नंदिनी का उस मलेकी तुसे जो तुमारे पती को खाय लवस्ता में छोड़कर युद भूमी से भाग गया भाग गया परन्तु उसने अपने होने वाली पत्नी के पिता की हत्या नहीं कि तुम्हें एक रानी बन कर सोच रही हूँ एक मा बन कर सोचो क्या तुम्हें लगता है कि मलेकी तु फिर से आयक तुमारी नंदिनी को लेने और मेरा चंद्र कोई भिखशुक नहीं मगत को जीत कर राजा बना है और तुम्हारी पुत्री का स्तित्व अभी राज कुमारी का नहीं एक तासी का है एक तासी का सोभाग्य है कि एक एक राजा की मा आई है उसका हाथ मागने के लिए तुम लोग आज हो परन्तु कल नहीं फिर एक समय था वंदिका जब तुम मेरी सकी थी उसका सम्मान करते हुए मैं नहीं चाहती हूँ कि तुम्हारी पुत्री का अपमान हूँ मैं तुम्हारे पास सम्मंद का प्रस्ताव नहीं बल्के अफसर लेकर आए हूँ एक ऐसा अफसर जो तुम्हारी पुत्री को राचपत देगा सम्मान के साथ जीनिक अधिकार देगा तुम भली भाती जानती हूँ अवंदिका एक रानी तब तक रानी रहती है जब तक वो इस महल में रहती है एक बार सीमा लांदी तो एक तासी बन जाती है मैं लांदीनी को ये अफसर देना चाहती हूँ क्योंकि मेरे साथ जो कुछ हुआ उसमें उसका कोई दोश नहीं मुझे जो कहना था मैंने कह दिया अब आके तुम सोचो माँ अपलों ठीकता है ना माई चंद्रा के माद या क्यों आये थी विवा का प्रस्ताव लेकर विवा का प्रस्ताव उचाती है कि चंद्र का विवा तुम्हारे साथ हो क्या यह संभव नहीं है माँ उसने मेरे भाइयों की प्रता महाराज के अत्या की लंदीनी मुझे कुछ समय के रिक रांद शूट दीजी प्रस्ताव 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 स्टाप्लस के यूट्यूब पेज पर आने के लिए आपका धन्यवाद अपने फेवरिट शोज देखने के लिए सब्सक्राइब तु स्टाप्लस यूट्यूब पेज प्रस्ताव प्रस्ताव प्रस्ताव